हेलो एवरीवन, आज डेट है ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट news को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि मोजावे डेजर्ट को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था ग्रीनलैंड कंट्री को लेकर के, तो ग्रीनलैंड कंट्री को अगर हम मैप में व्यू करें, ग्रीनलैंड कंट्री एक आइलैंड कंट्री है और Arctic ocean and Atlantic ocean के बीच में लोकेटेड है। ग्रीनलैंड कंट्री जो है वो डेनमार्क कंट्री के अंडर आता है। अगर हम वैसे देखें तो नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का पार्ट है ग्रीनलैंड कंट्री, लेकिन पॉलिटिकली एंड कल्चरली बेसिस पर ये यूरोप कॉन्टिनेंट से एसोसिएटेड है। वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड है ग्रीनलैंड कंट्री। तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं ग्रीनलैंड कंट्री को लेकर के जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम डिस्कस करेंगे Mentorship प्रोग्राम के बारे में। वो एस्पायरेंट जो 2023 यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो हम Mentorship प्रोग्राम का सेकंड बैच लेकर के आए हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम टारगेट करेंगे यूपीएससी प्रीलिम्स 2023 को लेकर के। अब इसमें क्या-क्या आपको करवाया जाएगा, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो भी की फीचर्स हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, इस प्रोग्राम के तहत जो है वो आपकी स्टडी टारगेट बेस्ड होगी, मतलब डेली बेसिस पर आपको टारगेट दिया जाएगा। उस टारगेट में आपका स्टैटिक पार्ट प्लस में करंट अफेयर्स पार्ट जो है वो दोनों ही कवर करवाए जाएंगे। स्टैटिक पार्ट में मान लो एनसीईआरटी जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं वो सभी यहाँ पर कवर करवाई जाएंगी प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। साथ ही साथ में करंट अफेयर्स की अगर हम बात करें तो 1.5 ईयर का जो करंट अफेयर है वो यहाँ पर आपका कवर करवाया जाएगा। डेली बेसिस पर आपको टारगेट दिया जाएगा और टारगेट को फिर रिवाइज किया जाएगा एमसीक्यू क्वेश्चन के बेसिस पर। 3000 प्लस एमसीक्यू जो है वो आपके यहाँ पर करवाए जाएंगे। एमसीक्यू में स्टैटिक पार्ट और करंट अफेयर पार्ट जो है वो दोनों को ही यहाँ पर कवर करवाया जाएगा। साथ ही साथ में आपको मेंटोर जो है वो अलॉट होंगे। टाइम टू टाइम जो मेंटोर है वो आपको यहाँ पर गाइड करेंगे कि आपकी प्रीलिम्स की जो स्ट्रेटजी है वो किस तरीके से होनी चाहिए। तो अगर आप 2023 यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं और अगर आपको लगता है कि प्रोग्राम आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर इसका लिंक अवेलेबल है Mentorship प्रोग्राम का, वहां जाकर के आप इसको ज्वाइन कीजिए। और इसके अलावा जो हमारा Telegram Channel है वहां पर भी इससे रिलेटेड बेसिक जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए अवेलेबल है। ओके, The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर और न्यूज़ रिलेटेड है यहाँ पर और राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट को लेकर के। इस आर्टिकल में बताया गया है 2019, 2021 और 2022 के यहाँ पर डाटा रख रखे हैं और इसमें बताया गया है कि सतर्क नागरिक संगठन इन्होंने ये डाटा गैदर किए हैं और उन्होंने ये बताया है कि जिस क्राइटेरिया को कंप्लीट करने के लिए हम आरटीआई एक्ट लेकर के आए थे, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, कि हमारे जो सिटीजन हैं उनको एम्पावर किया जा सके, जो हमारा गवर्नेंस का जो लेवल है उसमें ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, उसी को टारगेट करते हुए आरटीआई एक्ट 2005 में लाया गया था। लेकिन यहाँ पर सतर्क नागरिक संगठन ने जो डाटा रखे हैं उसमें क्लियरली बोला है कि टाइम के साथ में लोगों की जो अपील है उसकी संख्या तो बढ़ती जा रही है, लेकिन उसका जो सॉल्यूशन आना चाहिए उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। मतलब यहाँ पर बताया गया है कि आरटीआई एक्ट जो है उसको बने हुए सत्रह साल लगभग कंप्लीट हो गए, 2005 में बना था, 2022 यहाँ पर चल रहा है। ट्रांसपेरेंसी को गेन करने के लिए हम लेकर के आए थे, लेकिन अभी भी हमारे इंडिया में जो 26 इंफॉर्मेशन कमीशन है उनके पास में 3.15 लाख जो कंप्लेंट है और अपील जो है वो पेंडिंग पड़ी हुई है। मतलब जो है लोग अपील करते हैं अपना जो भी जो भी इंफॉर्मेशन उनको चाहिए वो इसको लेकर के टारगेट करते हैं, लेकिन उसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी लंबे टाइम बाद में देखने को मिलता है। मतलब सिटीजन्स को एम्पावर करने के लिए कि सिटीजन जो है कोई भी इंफॉर्मेशन मांगे उनको प्रोवाइड करवाई जाए, इसके लिए जो है वो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट लाया गया था। लेकिन इसमें जिस तरीके से पेंडेंसी देखने को मिल रही है तो मेन ऑब्जेक्टिव जो था वो इसमें फुलफिल नहीं होता दिख रहा है। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारे इंफॉर्मेशन कमीशन है उनमें भी, जैसे कि स्टेट के लेवल पर भी जो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है उनके बारे में बताया गया है कि हाईएस्ट नंबर के पेंडिंग केसेस अगर हम देखें तो महाराष्ट्र में है, उसके बाद में यूपी में, कर्नाटका में और central information the central information commission जो है वहाँ पर इतने केसेस जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं। लगभग छब्बीस हज़ार के लगभग जो केसेस हैं वो पेंडिंग है और बिहार में जो है वो इक्कीस हज़ार के लगभग है। ओके, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट बात बताई गई है। तो हम कुछ इंपॉर्टेंट बात लिखेंगे जो हमारा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उसको लेकर के और जो हमारा स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है उसको लेकर के। देखो ये जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उसमें एक तो हेड होता है, मतलब एक चेयरमैन होंगे, प्लस में टेन जो हैं वो अदर इंफॉर्मेशन कमीशन होंगे, इससे ज़्यादा इसमें पार्ट मेंबर जो हैं वो नहीं होते हैं। जो हमारे प्रेसिडेंट जो होते हैं वो इनको अपॉइंट करते हैं इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को, और इनको रीअपॉइंट नहीं है, मतलब एक बार ये इंफॉर्मेशन कमीशन बन गए उसके बाद में दोबारा से इनको जो है रीअपॉइंट नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर जो इनको अपॉइंट किया जाता है, जो इनको चुना जाता है, वो एक कमेटी जो है इनको चुनती है और कमेटी जो है उसमें होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर, इसके अलावा leader of opposition in Lok Sabha, इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं जिनको जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो क्या करते हैं, एक तरीके से नॉमिनेट करते हैं। तो इनकी एक कमेटी बनती है और इस कमेटी के थ्रू जो है इनको बनाया जाता है, इनको अपॉइंट किया जाता है। Okay, state election state information commission की अगर हम बात करें तो उसमें भी एक चेयरमैन और 10 से ज़्यादा जो इंफॉर्मेशन कमीशन है वो यहाँ पर नहीं होते हैं। और यहाँ पर गवर्नर जो है वो इनको अपॉइंट करता है। सेंट्रल पर कौन करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, यहाँ पर गवर्नर। और रिकमेंडेशन कौन देता है? तो सीएम जो है, सीएम के हेड में एक कमेटी बनती है और कमेटी जो है वो रिकमेंडेशन देगी और उसी के बेसिस पर उन पर्सन को स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का मेंबर बनाया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको पता होना चाहिए जो भी इस तरीके की इंपॉर्टेंट बॉडी होती है वो उनके बारे में। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि इंफॉर्मेशन कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, स्टेचुरी बॉडी है या किस तरीके का ये ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो देखो आईएमएफ ने अपनी रिपोर्ट रखी है 2022 के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, और इसमें उन्होंने फोरकास्ट किया है कि नेक्स्ट ईयर जो है वो ग्रोथ रेट किस तरीके से देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो अलग-अलग इंस्टीट्यूशन ने अलग-अलग इंस्टीट्यूशन ने अपनी ग्रोथ रेट यहाँ पर रखी है। जैसे आईएमएफ ने 6.8%, आरबीआई जो है हमारे इंडिया का उन्होंने 7.0%, वर्ल्ड बैंक जो है उन्होंने 6.5%। मतलब सभी लेवल पर अगर हम देखने की कोशिश करें तो ग्रोथ रेट को एक तरीके से डिक्रीज दिखाया गया है कि नेक्स्ट ईयर में फाइनेंशियल ईयर 23 में जो फोरकास्टिंग की गई है उसके बेसिस पर अगर हम देखें तो ग्रोथ रेट जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज देखने को मिलेगा आने वाले सालों में। तो यहाँ पर आईएमएफ ने अपनी इंपॉर्टेंट बात रखी है कि इसका बेसिक रीजन क्या रहेगा कि जो ग्रोथ रेट है उसमें कमी देखने को मिलेगी, तो इसकी वजह से रशिया यूक्रेन वॉर जो है इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेशन जो रेट है वो इंक्रीज़ हो गया है, जिसकी वजह से मॉनेटरी कंडीशन जो है उसको ग्लोबली टाइटन करने की कोशिश की जा रही है। ओके, ताकि जो इन्फ्लेशन है उसको टारगेट किया जा सके। इसके अलावा पेंडेमिक का जो इफेक्ट है वो अभी भी देखने को मिला है। आज भी हमारे एडिटोरियल पीस पर देखने को मिला कि पेंडेमिक के बाद में जो अर्बन एरियाज हैं वहाँ पर अभी भी जो कंज्यूमर है उनका उन पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है अभी भी पेंडेमिक का। ओके, तो यहाँ पर इंडिया की जो ग्रोथ रेट है वो 6.8% जो है वो करंट फिस्कल ईयर के लिए प्रोजेक्ट की गई है और 8.7% growth in fiscal year that ended March 31, मतलब अभी जो मार्च 31 को जो एंड हुई फिस्कल ईयर उसके लिए ग्रोथ रेट जो है वो 8.7% देखने को मिली। तो आईएमएफ की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो है इसमें बताया गया है कि पूरा वर्ल्ड जो है उन्होंने अलग-अलग जो मीटिंग्स की उसके थ्रू ये जो रिजल्ट है वो देखने को मिला है कि किस तरीके से कौन सा एरिया जो है वो इफेक्ट हो रहा है और कहाँ पर किस तरीके की इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो देखने को मिल रही है। ओके, तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आईएमएफ के बारे में। देखो आईएमएफ जो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स भी होती हैं। जैसे कि अभी हमने देखा कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो है वो उनकी एक रिपोर्ट है। अदर रिपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट ये जो है इसको भी रिलीज करता है आईएमएफ। ओके, तो जो भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जो हैं, इंडेक्स जो हैं वो पब्लिश होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए। ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक रिपोर्ट और पब्लिश करता है फिसल मॉनिटर आईएमएफ। ओके, तो ये दो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट और हैं वर्ल्ड इकोन-, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के अलावा जो आपको ध्यान में होनी चाहिए। देखो इस तरीके से डायरेक्ट रिपोर्ट का नाम देकर के पूछ लिया जाता है बहुत बार एग्जाम में कि ये रिपोर्ट जो है वो कौन रिलीज करता है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, देखो केरला में एक इशू देखने को मिला है, ह्यूमन सेक्रीफाइस। वहाँ पर टू वीमेन जो है उनको कैप्चर किया गया और फिर उनका ह्यूमन सेक्रीफाइस जो है वहाँ पर देखने को मिला है। तो इस आर्टिकल में जो इशू है वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। ये जो हमारी सोसाइटी में जो सुपरस्टिशन है, इस तरीके के इशू को हमें टारगेट करना होगा और ये टारगेट जो है इन तरीके के इशू को जो है वो एक बेसिक अवेयरनेस के साथ में ही और हम जो है इस इशू को सॉल्व कर सकते हैं। और काफ़ी ज़्यादा हमारे आईपीसी के लेवल पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइजेंट इसको लेकर के पनिशमेंट होना चाहिए इस तरीके के इशू अगर देखने को मिलते हैं तो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिट, यहाँ पर देखो हमारे जो प्रेजेंट टाइम में जो सीजीआई हैं उन्होंने रिकमेंड कर दिया है कि हमारे जो नेक्स्ट सीजीआई हैं वो डी वाई चंद्रचूड़ होंगे, क्योंकि सीनियरिटी के लेवल पर देखें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर डी वाई चंद्रचूड़ के पास में ही सीनियरिटी थी। सीनियरिटी मतलब एज के बेसिस पर नहीं, सीनियरिटी मतलब वर्किंग बेसिस पर कि वर्किंग में कितनी ज़्यादा सीनियरिटी वहाँ पर देखने को मिलती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर देखो ये बताया गया है इस आर्टिकल में कि अगर हम पेंडेमिक के टाइम में देखें या फिर पहले भी देखें तो एनसीआरबी ने एवरी ईयर जो है NCRB national crime record bureau जो है वो टाइम टू टाइम अपने कुछ डाटा है डेथ को लेकर के वो रखती है। तो उसमें उन्होंने इस डाटा के ऊपर स्पेसिफिक फोकस किया है कि टाइम के साथ में सुसाइड की वजह से जो डेथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। जैसे कि इसमें बताया गया है कि इसी साल अगर हम देखें तो अब तक लगभग जो है वो एक लाख चौंसठ हज़ार तैंतीस लोगों का सुसाइड की वजह से जो डेथ है वो देखने को मिली है। मतलब टाइम के साथ में जो डाटा है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो पहले तो मेजर इशू बताने की कोशिश की गई है, फिर बोला गया है कि सिर्फ टेक्नोलॉजी को ही फोकस मत करो कि टेक्नोलॉजी की वजह से लोग सुसाइड कर रहे हैं।
इसमें सबसे पहले तो बताया गया है कि प्रेजेंट टाइम में जो लोग हैं वो सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगे हैं। वर्चुअल जो एक इमेज है, वर्चुअल जो वर्ल्ड है, उसमें ज़्यादा फोकस हो रहे हैं, जिसकी वजह से उनको वहाँ से अपने फॉलोअर्स क्रिएट करना, वहाँ पर एक फेक जो एक वर्ल्ड है उसमें अपनी लाइफ को स्टेबल करना, वहाँ पर हर चीज़ को लाइक डिसलाइक को अपनी पर्सनल लाइफ से कनेक्ट करते हुए चीज़ों को देखना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो लाइफ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही हैं, जिसकी वजह से इशू जो है वो देखने को ज़्यादा मिल रहे हैं। दूसरा यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात रखी गई है कि प्रेजेंट टाइम में पोकर, रमी, ये कुछ ऐसे गेम जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं, जिसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा इशू जो हैं वो क्रिएट हो रहे हैं। मनी बेसिस इस तरीके के गेम खेलने की वजह से बहुत सारे जो लोग हैं, जिसे यहाँ पर तमिलनाडु का भी एग्जाम्पल दिया है कि इस तरीके की गेमिंग की वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ देखने को मिली है, क्योंकि एक तरीके से वो डेप्थ सिचुएशन में आ जाते हैं उन गेम्स की वजह से। तो इन सभी को रेगुलेट करने की एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए। राइटर का ये बोलना है कि सिर्फ टेक्नोलॉजी को हम जो है वो ब्लेम नहीं कर सकते, हम टेक्नोलॉजी जो है वो हमारे लिए बेनिफिशियल भी है, तो टेक्नोलॉजी को हम इस तरीके से यूज करें कि जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो सके और जो इशू है वो भी देखने को ना मिले। ओके, तो इसी को लेकर के जो भी, जो टेक्नोलॉजी जो है उसका एक अच्छे तरीके से यूज किया जाए ताकि वो हमारे एक तरीके से डेफिसिट करने की बजाय हमारे जो इम्प्रूवमेंट है, हमारे जो ग्रोथ है उसमें एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सके। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट आर्टिकल है, देखो अभी क्या हुआ, 5 अक्टूबर को विजयादशमी जो है वो सेलिब्रेट की गई। तो विजयादशमी जो है अशोका विजयादशमी कंट्रोवर्सी देखने को मिली। तो यहाँ पर ये बताया गया कि 1956 के टाइम में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके साथ में बहुत सारे लोग, मतलब कि मास गैदरिंग जो है, उन्होंने अपना यहाँ पर रिलीजन चेंज किया और बुद्धिज़्म को उन्होंने यहाँ पर फॉलो किया। ओके, तो एक तरीके से एक नया क्राइटेरिया जो है नियो बुद्धिज़्म जो है वो उभर करके सामने आया और उन्होंने एक नई ब्रांच को एस्टेब्लिश करने की कोशिश की, नवयान। नवयान जहाँ पर जो भी अदर इम्पोर्टेंट इशू देखने को मिलते हैं, महायान और हीनयान जो इम्पोर्टेंट ब्रांच है बुद्धिज़्म की, उन सभी को दूर करते हुए एक तरीके से इक्वलिटी के लेवल पर एस्टेब्लिश करने की कोशिश की और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है उन्होंने इसको एस्टेब्लिश करने में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। तो यहाँ पर कुछ आम आदमी पार्टी के जो कुछ मिनिस्टर हैं उनको लेकर के इशू देखने को मिला कि उन्होंने भी इस तरीके से ज्वाइन करने की कोशिश की। तो देखो हमारे लिए इम्पोर्टेंट यहाँ पर ये हो जाता है कि नियो बुद्धिज़्म क्या है। देखो आप सभी को पता है कि हिंदू जो हमारा कल्चर है वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिला कास्ट बेसिस पर, तो उसी इशू को सॉल्व करने के लिए ये जो कन्वर्जन है वो देखने को मिला। अभी प्रेजेंट टाइम में आपको कन्वर्जन को लेकर के और भी इशू देखने को मिल रहे होंगे कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने कमीशन बनाया है कि कन्वर्जन के बाद में जो भी लोग जो जिन्होंने क्रिश्चियन क्रिश्चियन कम्युनिटी को अपना लिया या फिर मुस्लिम कम्युनिटी को अपना लिया, उनमें क्या इफेक्ट देखने को मिल रहा है, क्या उनके लाइफ स्टैंडर्ड में कुछ बदलाव हुआ है या नहीं हुआ है, इसको लेकर के कमीशन बनाया गया है। हमारे फॉर्मर सीजीआई हैं बालकृष्णन, उनकी हेडशिप में टू अदर मेंबर जो हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हैं। इसका बेसिक रीजन ये रहा कि हमारे सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी पिटीशन डाली गई, क्योंकि टाइम टू टाइम जो शेड्यूल कास्ट है उसको हमने अपडेट किया, उसमें बुद्धिज़्म को और जो सिख जो है जिन्होंने कन्वर्जन किया था और सिख और बुद्धिज़्म कम्युनिटी को अपनाया, तो उनको भी हमने इस तरीके में इंक्लूड कर लिया है। तो क्रिश्चियन और जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लोग हैं जिन्होंने पोस्ट कन्वर्जन के बाद में उनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से डिग्रेडेशन ही देखने को मिला है, कोई अपग्रेड नहीं हुआ है, तो उनको भी एससी कम्युनिटी में अपग्रेड करने की बात यहाँ पर की जा रही है। तो यहाँ पर नियो बुद्धिज़्म जो है वो एक आइडियोलॉजी है और उसको फॉलो करते हुए लोगों ने यहाँ पर बुद्धिज़्म जो कम्युनिटी है, बुद्धिज़्म जो रिलीजन है उसको अपनाया। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डाटा लिख रखे हैं कि क्या हमारे इंडिया में अभी प्रेजेंट टाइम में जो बुद्धिस्ट हैं वो कहाँ पर रहते हैं। देखो बुद्धिस्ट पॉपुलेशन जो है वो पॉइंट सेवन जीरो परसेंट है हमारे इंडिया में, और जिनमें से भी एटी सेवन परसेंट जो है वो नियो बुद्धिस्ट हैं। ओके, और एक लार्ज मेजोरिटी जो है नियो बुद्धिस्ट की, लगभग 80 परसेंट जो है वो महाराष्ट्र में रहते हैं, टोटल पॉपुलेशन का 5.8 परसेंट। और इसके अलावा जो बचे हुए हैं वो ट्रेडिशनल बुद्धिस्ट हैं, वो लगभग हमारे जो नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट हैं जैसे सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, त्रिपुरा, वहाँ पर जो है ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है there has been a decline in the growth rate of Buddhist in India in recent year. Time के साथ में इंडिया में बुद्धिस्ट जो पर्सन है उनकी संख्या डिक्रीज देखने को मिली है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर टेन पर, और यहाँ पर देखो कांग्रेस जो है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बोला है कि बीजेपी लीडर जिस तरीके से हेट स्पीच स्प्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं उनको आप क्या कीजिए, एक तरीके से रेगुलेट कीजिए। तो हेट स्पीच क्या है, देखो लॉ कमीशन की दो सौ सड़सठवीं एक रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट में एक तरीके से बताने की कोशिश की गई कि जो हेट स्पीच है वो क्या है। हेट स्पीच जो है वो एक तरीके से आपका कोई भी स्टेटमेंट, आपका कोई भी वर्ड जो है वो टारगेट करता हो किसी कम्युनिटी को, किसी कास्ट को, किसी रिलीजन को या किसी स्पेसिफिक पर्सन को, और उसकी वजह से सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाए, वायलेंट क्राइसिस जो है वो देखने को मिले, तो इनको हेट स्पीच में काउंट किया जाता है। तो इसी को रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है। इसको लेकर के अगर हम बात करें तो अभी आईपीसीसी के कुछ सेक्शन है उसी के अंडर इसको रेगुलेट करने की कोशिश की जाती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है यहाँ देखिए पेज नंबर ट्वेल्व पर यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है, एक सेकेंड, हम्म, देखो जो हमारे फार्मर्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है फार्मर्स को लेकर के, तो उन्होंने बोला है कि रबी सीजन को लेकर के जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने MSP minimum support price जो है उसको अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है। तो यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट बात रखेंगे। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डाटा ये भी लिख रखे हैं कि C A C P commission for agriculture cost and prices जो एक तरीके से रिकमेंड करता है एमएसपी को लेकर के, उसने अभी तक अपनी जो है वो फार्मर से कोई कंसल्ट नहीं किया है और यहाँ पर जो एक इम्पोर्टेंट डाटा उनको रखने होते हैं वो यहाँ पर उन्होंने नहीं रखा है। सी ए सी पी की अगर हम बात करें, commission for agriculture cost and prices, ये एमएसपी को लेकर के रिकमेंडेशन देता है और इसके अलावा ministry of agriculture and farmers के अंडर जो है ये अंडर आता है। ओके, तो यहाँ पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस और, और भी रबी क्रॉप के बारे में हमने देखा ना, ये चीज़ें जो हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर ये बताया गया है कि देखो एमएसपी को जो आपको डिसाइड करना है वो आपको फार्मर्स को लेकर के, फार्मर्स से रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है उससे डिस्कस करके आपको MSP minimum support price decide करना चाहिए, क्योंकि टाइम के साथ में अगर हम देखें तो जो हमारी फार्मिंग है उसमें इनपुट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। जैसे कि इंसेक्टिसाइड, फर्टिलाइजर्स जो भी हम यूज़ करते हैं, सीड के जो प्राइस हैं वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो गए हैं। जो भी हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, मशीनरी यूज़ करते हैं, क्योंकि पेट्रोल डीजल जो, अ, उसके प्राइस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाइक हैं, जिसकी वजह से मशीनरी के जो प्राइस हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए हैं। ओके, तो ये सारे बेसिक रीजन हैं जिसकी वजह से फार्मिंग में इनपुट तो बढ़ रहा है लेकिन जो प्रोडक्शन हो रहा है उसके प्राइस जो है वो नहीं बढ़ रहे हैं। तो फोकस किया जाना चाहिए कि फार्मर्स के साथ में डिस्कशन हो, तभी साथ जा करके एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस को एक रिजल्ट के रूप में एस्टेब्लिश किया जा सके। ओके, तो यहाँ पर एमएसपी से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो देखो मिनिमम सपोर्ट प्राइस वो प्राइस जिसके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो फार्मर से उनके प्रोडक्ट जो है वो खरीदती है, तो ये होता है एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस। दूसरा यहाँ पर रबी क्रॉप जो है उसके बारे में भी बताया गया है। तो देखो थ्री इंपॉर्टेंट क्रॉप होती है, खरीफ क्रॉप, खरीफ क्रॉप, इसके बाद में रबी क्रॉप और एक होती है जायद। जायद जो है वो कुछ जगह पर ही देखने को मिलती है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं खरीफ क्रॉप की। खरीफ क्रॉप जो है उसको जून जुलाई में उगाया जाता है और सितंबर अक्टूबर में इनको काट लिया जाता है। ओके, दूसरी जो क्रॉप है वो है रबी क्रॉप, तो इनको अक्टूबर नवंबर में उगाया जाता है और दूसरा अगर हम बात करें तो फेब मार्च में इसको काट लिया जाता है। और जायद जो क्रॉप है जिसमें एक तरीके से सब्जियों के ऊपर, वेजिटेबल्स के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है, वाटरमेलन जो है इनके ऊपर सभी के ऊपर फोकस किया जाता है, तो ये समर के टाइम में।
तो ये मार्च अप्रैल में इसको उगाया जाता है जायद को, और उसके बाद में मई जून में इसको काट लिया जाता है। कुछ टाइम के लिए ही होती है जायद क्रॉप। तो यहाँ पर आपने देखा कि देखो सितंबर अक्टूबर में खरीफ क्रॉप को काटा जाता है और अक्टूबर नवंबर में रबी क्रॉप जो है उगा दी जाती है। मतलब बहुत ही कम टाइम होता है किसके बीच में, खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप के बीच में। ओके, और इसका एक बेसिक रीजन ये भी है कि टाइम के साथ में रेनी सीजन जो है वो डाइवर्ट हो रहा है, मतलब एक्सटेंड हो रहा है। पहले जो रेनी सीजन जुलाई अगस्त तक खत्म हो जाता था वो अब तक सितंबर तक देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से भी खरीफ क्रॉप जो है वो काफ़ी ज़्यादा लेट हो रही है। और फिर रबी क्रॉप, क्योंकि जो विंटर सीजन जैसे ही स्टार्ट होता है तो रबी क्रॉप को आपको शो करना पड़ता है। तो यही एक बेसिक रीजन है कि पंजाब हरियाणा वाले रीजन में सबसे ज़्यादा जो है वो पराली उस टाइम जलाई जाती है। ओके, जो भी इम्पोर्टेंट पार्ट्स होते हैं ना जो खरीफ क्रॉप के, उनको जला दिया जाता है, क्योंकि काफ़ी कम टाइम होता है खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप के बीच में, जिसकी वजह से इश्यू देखने को मिलते हैं। ओके, तो ये खरीफ क्रॉप, रबी क्रॉप, जायद जो है, इनसे रिलेटेड हमने बेसिक फैक्ट डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो ये यहाँ देखो, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने हैदराबाद में, यहाँ देखिए, United Nation World Geospatial Information Congress को उसका इनॉग्रेशन किया सेकंड। तो उसका जो इनॉग्रल फंक्शन है वो यहाँ पर देखने को मिला। Second United Nation World Geospatial Information Congress को एस्टेब्लिश किया गया है हैदराबाद में। जियोस्पेटियल टेक्नोलॉजी जो है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो रहा है, इंक्लूजन और प्रोग्रेस देखने को मिल रही है। स्वामित्व जो स्कीम है, survey of villages and mapping with improvise technology in village area. Swamitva scheme क्या है, 2020 में पंचायती राज डे जो है उस दिन इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो आप कमेंट बॉक्स में बताओगे कि पंचायती राज डे जो है वो किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, और उस डे से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट डाटा है वो अभी आपको बताना है। कुछ इंपॉर्टेंट केस की जो डेट है वो भी उससे रिलेटेड है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो वो बात भी आप कमेंट बॉक्स में बताने वाले हो। स्वामित्व स्कीम में क्या किया जाएगा, इसमें टेक्नोलॉजी का यूज़ करके विलेज एरिया में जो भी प्रॉपर्टी है उसकी एक तरीके से मैपिंग की जाएगी, और जो क्लियर जो डाटा है हमारी एग्रीकल्चर एरिया को लेकर के, जो भी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी को लेकर के विलेज एरिया में, उनकी यहाँ पर मैपिंग करके इंपॉर्टेंट डाटा जो है वो यहाँ पर रखे जाएंगे। ये जो स्वामित्व स्कीम है इसको अगर हम बात करें तो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज जो है और स्टेट में जो भी पंचायती राज डिपार्टमेंट है, इसके अलावा सर्वे ऑफ इंडिया और भी अदर इम्पोर्टेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इसमें मिले हुए हैं, और उनके एफिलिएटेड थ्रू में ये जो स्कीम है इसको लॉन्च किया गया। ओके, इसका मेन टारगेट यही है कि टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाए, मैपिंग किया जाए, प्रॉपर्टी का एक रियल इवेल्युएशन जो है वो देखने को मिले।
ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है तो इसमें यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल जो है वो इंडिया की विजिट पर रहेंगे और इसमें बताया गया है कि केवड़िया गुजरात में जहाँ पर स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है उसको एस्टेब्लिश किया गया है, तो वहाँ पर एक इम्पोर्टेंट डिस्कशन होगा, a special environment programme, launch of a special environment programme, मतलब लाइफ के नाम से इसको, इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया है, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। इसमें फोकस किया जाएगा किस तरीके से हम एनवायरनमेंट को टारगेट कर सकते हैं, एनवायरनमेंट को किस तरीके से इश्यूज को टैकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल जो है वो इंडिया की विजिट पर रहेंगे नेक्स्ट वीक। इसके अलावा पूरे वर्ल्ड से और भी इम्पोर्टेंट जो भी डेजिग्नेटेड पर्सन है वो यहाँ पर विजिट पर आएंगे और इसमें डिस्कशन किया जाएगा क्लाइमेट को लेकर के। ओके, तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि प्रेजेंट टाइम में अगर जो भी global climate global climate environment crisis देखने को मिल रहा है, उन सभी इश्यूज को टैकल करने की यहाँ पर कोशिश की जाएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखिए फॉरेन पीस पर। तो देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसराइल और लेबनान जो है वो एक एग्रीमेंट के ऊपर उन्होंने अपने आप को एस्टेब्लिश करने की कोशिश की है कि लेबनान और इजराइल जो है वो उन्होंने अपनी मैरीटाइम बॉर्डर जो है वो यहाँ पर सिक्योर करने की कोशिश की है कि जो भी मैरीटाइम एरिया पर उनके जो इशू देखने को मिल रहे थे उनको सॉल्व किया जा सके। मैरीटाइम मतलब जो भी मैरीन एरिया से उनकी बॉर्डर टच होती है उन एरिया में काफ़ी ज़्यादा उनके प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश उनको करने होंगे, जैसे कि जो भी हमारे जो भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उन सभी को उनका जो एक्सकेवेशन है उसको इंक्रीज़ करने के लिए जारे सारे जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी वजह से ये सारे इशू देखने को मिलते हैं। तो इसराइल और लेबनान की जो लोकेशन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। स्पेसिफिक अगर हम बात करें यूपीएससी प्रीलिम्स की तो उसमें मेडिटेरियन सी से रिलेटेड डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कभी भी किसी भी तरीके से क्वेश्चन जो है वो बहुत बार पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मेडिटेरियन सी से कौन-कौन से कंट्रीज अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं वेस्ट एशिया में, ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर ये टर्की, ये सीरिया और यहाँ पर ये है लेबनान और ये है इजराइल। बहुत बार ऑप्शन में आपको जॉर्डन दे दिया जाता है, लेकिन जॉर्डन जो है वो मेडिटेरियन सी से अपनी बॉर्डर जो है वो शेयर नहीं करता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, टर्की आप सभी को पता है कि एशिया कॉन्टिनेंट और यूरोप कॉन्टिनेंट जो है उसके बीच में डिवाइड है। ये कौन सा सी है जो डिवाइड करता है टर्की को, ये आप कमेंट बॉक्स में बताओगे इस सी का नेम। ये तो आप सभी को पता है ये ब्लैक सी है और ये सी ऑफ अजोव है, ये क्रीमिया है जिसके बीच में, जिसको लेकर के अभी इशू भी क्रिएट हुआ क्योंकि यहाँ पर एक ब्रिज जो बनाया था रशिया ने कनेक्टिविटी देने के लिए 2014 में जब इसको एनेक्स किया तो इसमें ब्लास्ट देखने को मिला, काफ़ी ज़्यादा डिग्रेडेशन देखने को मिला, जिसकी वजह से ये एरिया जो है वो न्यूज़ में बना हुआ है।
और रशिया ने यहाँ पर एनेक्स क्यों किया? एनेक्स करने का बेसिक रीजन ये है कि ब्लैक सी वाला जो रीजन है वहाँ पर अपना डोमिनेंस जो है वो क्रिएट किया जा सके और अदर कंट्रीज को अपने डोमिनेशन में रखा जा सके। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो ये जो हमने मैप डिस्कस किया है ना, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर अभी रशिया यूक्रेन जो इशू है, इसमें रशिया पर जो वो ब्रिज ब्लास्ट हुआ उसके बाद में यूक्रेन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक किया रशिया ने, तो जी सेवन जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने सपोर्ट करने की बात की है कि हम यूक्रेन को क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पर जी सेवन जो ग्रुप है वो हमारे लिए एक तरीके से इम्पोर्टेंट हो जाता है। हमें पता होना चाहिए कि जो जी सेवन ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरीके से एस्टेब्लिश हुआ था। देखो, जी सेवन ग्रुप ऑफ सेवन एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और 1975 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। सेवन कंट्रीज इसमें आते हैं, पहले जी एट के नाम से भी इसको जानते थे, फिर 2014 में जब क्रीमिया को एनेक्स किया रशिया ने तो रशिया को इससे बाहर कर दिया गया और ये जो है जी सेवन में कन्वर्ट हो गया। सेवन कंट्रीज हैं, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट से दो कंट्री आते हैं, कंट्रीज के नेम है यूएस एंड कनाडा। इसके अलावा यूरोप से जो है वो यहाँ पर फोर कंट्रीज आते हैं जिसमें शामिल है UK, France, Germany and Italy, ये इसमें शामिल है। और एशिया जो कॉन्टिनेंट है उससे एक कंट्री आता है, कंट्री का नाम है जापान। पूरे वर्ल्ड में जो भी स्पेसिफिक फोकस किया जाता है यहाँ पर इकोनॉमी लेवल पर और भी अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को फोकस करता है G seven group. G seven group जो है उन्होंने अपने सेक्रेटरीट को बनाने के लिए कोई भी फॉर्मल जो है वो उनके बीच में चार्टर नहीं है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो डेली बेसिस पर जो भी कंट्रीज़ हैं इनके बेसिस पर हर साल जो है उसकी प्रेसिडेंसी जो है वो यहाँ पर रिवॉल्व होती रहती है कि कभी ये जो कंट्री है वो यहाँ पर हेडशिप करेगा, कभी ये कंट्री करेगा, कभी ये कंट्री करेगा। ओके, तो जी सेवन से रिलेटेड और भी कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है, जैसे कि पूरे वर्ल्ड की जितनी भी पॉपुलेशन है उसकी टेन परसेंट पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है जी सेवन ग्रुप। पूरे वर्ल्ड की जो ग्लोबल जीडीपी है उसके थर्टी वन परसेंट को रिप्रेजेंट करता है जी सेवन ग्रुप। और ग्लोबली लेवल पर कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन देखने को मिलता है उसमें 21% जो है वो पार्टिसिपेशन रहता है जी सेवन ग्रुप का। तो आप ये देखिए कि पॉपुलेशन कम है लेकिन एमिशन लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसका बेसिक रीजन ये है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये जी सेवन ग्रुप से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं और ये हमारे आज का the Hindu newspaper का डिस्कशन था। आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं वो हम आपके लिए कवर करवा रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल है। आप जाकर के एनसीईआरटी कंप्लीट कर सकते हैं, जो भी स्टैंडर्ड बुक हैं वो जल्द ही हम आपके लिए कंप्लीट करवाने की यहाँ पर कोशिश करेंगे। तो अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.